प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बहुत गुस्से में हैं, आहत हैं वो, और इस बात का जिक्र आज उन्होंने खुद दक्षिण भारत की अपनी एक रैली में किया। क्या वजह रही प्रधानमंत्री को अपनी इस रैली में भगवान श्री कृष्ण को याद करना पड़ा? क्या वजह रही कि प्रधानमंत्री ने यहां राहुल गांधी का नाम लिया, राहुल गांधी से माफी मांगने के लिए कहा? ये सब कुछ आपको बताएंगे, लेकिन News18 India के यूट्यूब चैनल को आपने अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप वो कर लीजिए। देखिए, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पार्टी के इंडियन ओवरसीज इकाई के अध्यक्ष sam pitroda के विरासत टैक्स वाले बयान के ऊपर विवाद अभी थमा भी नहीं था कि उन्होंने भारतीयों के रंग रूप को लेकर एक और टिप्पणी कर दी और बीजेपी को एक और सियासी हथियार इसी के साथ दे दिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पित्रोदा की अब इसी नस्लीय टिप्पणी को लेकर प्रहार आज किया। पित्रोदा की नस्लवादी टिप्पणी की आलोचना करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने यह कहा कि मैं अपने साथी भारतीयों का अपमान बर्दाश्त नहीं करूंगा। आज मैं बहुत गुस्से में हूं। अगर कोई मुझे गाली दे तो मुझे चलता है, मुझे गुस्सा नहीं आता है, लेकिन मेरे देश को गाली दी गई है और इसीलिए मुझे गुस्सा आ रहा है। देखिए, तेलंगाना के वारंगल पहुंचे थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, यहां चुनावी रैली को वो संबोधित कर रहे थे और इसी दरमियान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये तमाम बातें कही। उन्होंने ये कहा कि अमेरिका में शहजादे के एक अंकल रहते हैं, ये शहजादे के अंकल इनके फिलोसोफर गाइड हैं। वो क्रिकेट में आजकल थर्ड अंपायर होता है ना, कोई भी कंफ्यूजन अगर हुआ तो उसी से पूछ लेते हैं, बस ठीक उसी तरह शहजादे को जब भी कंफ्यूजन होता है ये थर्ड प्लेयर से वो सलाह ले लेते हैं। शहजादे के अंकल ने एक बड़ा रहस्य खोला है। इन सारी बातों का जिक्र प्रधानमंत्री की तरफ से इसी रैली में कहा गया और इसी दरमियान उन्होंने ये कहा कि जिनकी चमड़ी का रंग काला होता है ये सब अफ्रीका के हैं, ऐसा sam pitroda का कहना है और इसी को गाली देना कहा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। और ये भी उन्होंने कहा कि मुझे अब ये समझ में आ रहा है कि क्यों राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को सब मिलकर हराने में लग गए थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये कहना था कि शायद द्रौपदी मुर्मू के इसी चमड़ी के रंग को इन्होंने देख लिया होगा और शायद यही वजह रही होगी कि पूरी कांग्रेस उन्हें अफ्रीकन समझकर उन्हें हराने के पीछे लग गई होगी, क्योंकि उनकी चमड़ी का रंग काला है। इतना ही नहीं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यहां पर श्री कृष्ण का भी जिक्र किया। हम सभी जानते हैं कि जो श्री कृष्ण हैं, जैसा भी पुराणों में लिखा है या उनका व्याख्यान जहां भी किया गया है, उन्हें श्याम वर्ण का बताया गया है, मतलब भगवान श्री कृष्ण भी गोरे नहीं थे। तो उन्होंने ये कहा कि हम तो श्री कृष्ण की पूजा करने वाले हैं जिनकी चमड़ी का रंग हम सबके ही जैसा है और ऐसे देश वाले हम भारतीय, वहां पर sam pitroda की तरफ से अगर ये कहा गया है तो वो असहनीय है।
अब sam pitroda ने कहा कि अब वो भी आप समझ लीजिए। sam pitroda की तरफ से यह कहा गया कि उत्तर भारत के लोग सफेद गोरे जैसे दिखाई देते हैं, पूर्वी भारत के लोग चाइनीज जैसे दिखाई देते हैं और इसी बयान में आगे उन्होंने कह दिया कि दक्षिण भारतीय लोग अफ्रीकी जैसे दिखाई देते हैं, पश्चिम भारत के लोग अरब के जैसे दिखाई देते हैं। तो ये विवादास्पद बयान sam pitroda का, कांग्रेस हालांकि इससे किनारा कर चुकी है, इसे उनका निजी बयान कह चुकी है, लेकिन क्या भारत के अलग-अलग हिस्सों में रहने वाले लोग आपको भी अलग-अलग नजर आते हैं? क्या उन्हें सिर्फ भारतीय की नजर से नहीं देखा जाना चाहिए? sam pitroda के इस बयान पर और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो अब गुस्सा जाहिर किया है उसके ऊपर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट सेक्शन में बताइए।